इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह लैप्टॉप में डेक्स्टॉप पर से नेट्वर्क का आइकन किस तरह हटा सकते हैं चलिए देखते हैं अगर आप इस network के icon को हटाना चाहते हैं desktop पर से तो किस तरह हटा सकते हैं मैं आपको बताता हूँ आपको सबसे पहले start पर click करना है उसके बाद आपको settings पर click करना है फिर आपको पहले मैं इसे maximize कर लेता हूँ उसके बाद आपको यहाँ पर windows settings में personalization पर click करना है और उसके बाद आपको themes पर click करना है यहाँ पर आपको दिखाई देंगा right side में desktop icon settings आपको इस पर click करना है तो आपको जो है left side में desktop icon settings के अंदर desktop icons में दिखाई देंगा network तो आपको इसे untick करना है इस तरह और फिर नीचे आकर apply पर click करना है और ok कर लेना है उसके बाद आपको बहार आ जाना है close करके और अब आप देख सकते हैं desktop पर से network का icon चला गया है तो इस तरह आप जो है network icon हटा सकते हैं desktop पर से पर लेको शेचे का का चructured आपको जासे फबता है जो होबस से नीचे जड़े अपके a क्रया में बहारां